आदि भवानी पितांबरा मा बंगला मुखी देवी श्री परिवार महायुद्य समिती ट्रस्ट रजिस्टर्ट मुरादाबाद के तत्वावधान में 42 वर्षों के भाती इस्तिताले से वर्ष में भी 20 मई से 22 मई दोहजार तेस तक तीन दिवसी पितांबरा मा बंगला मुखी देवी चिन मुस्सव मा की विशेश अनुकमपा से ट्रस्ट के अध्यक्ष और सिद्ध पीठ गुरु राजेंद्र पाल गुपता के नेतरत्व में दूमधाम के साथ मनाय जा रहा है कारक्रम का शुभारम प्रथम दिवसी 20 मई दोहजार तेस को अपने पूर्व निरधारित कारक्रम के नुसार पांधरी बाईस्तित सावल दास की धर्म शाला से मंगल कलश यात्रा दूमधाम से निकाली गई मंगल कलश यात्रा का शुभारम मुख्य अतिती के रूप में उपस्तित काली माता मंदिर के मुख्य महंतर श्री सज्जन गिरी जी महराज और पूर्व मल्स रोक्ट विशेश गुपता द्वारा भगवान श्री गनेश जी महराज की और पितामबर मां बंगला मुख्य द वक्त अपने सिर पर मंगल कलश लिए सभी के आकर्शन का केंद्र रही तो वहीं शोभा यात्रा में स्वर्चलित अनेको जाकिया सभी कध्यान अपनी और आकर्शित कर रही थी कलश यात्रा पान दरीबा से आरंब होकर मंडी चौक बरतन बाजार अम्रोहा गेट चौक हटीले बाबा मंदिर डिपटी घंज होते हुए कारकर में स्थर जिगर कॉलोने स्थेत होलिका पर पहुचकर संपन हुए झाल कोई संपन हुए झाल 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 शोवायात्रा में जहें एक और भगवान रूप धारण किये कलाकारों ने अपने सुन्दर भावों से अपनी धर्म प्रेमियों का अपनी और आकर्शित किया तो वही रत परविड आजमान पितांबरा मा बंगला मुखी देवी सभी को आशिवात पदान करती चल रही थी बवानी पितांबरा मा बंगला मुखी देवी श्री परिवार महायागी समिती ट्रस्ट रजिस्टेड मुरादबाद द्वारा 33 पितांबरा मा बंगला मुखी देवी जन मोस्तफ की अवसर पर शहर में ब्रह्मन करने निकली मंगल कलश यात्रा का मार्ग में श्रधालों दारा फूलों की वर्षा कर और जलपान कराकर पितामबरा मां बंगला मुखी देवी की पूजा अर्चना कर भविस्वागत हुआ मंगल कलश यात्रा में मोख्य रूप से काली माता मंदिर के मोख्य महंत सज्जन गिरी जी महाराज पूर्वे मलसी डॉक्टर विशेश गुपता महंत श्री 84 घंटा मंदिर विश्णुदर्च शर्मा संत दास जी महाराज बोले नाद गोस्वामी में जार खंडी बंदिर सुरेंद्र कुमार अगरवाल आदी लोग मौजूत रहे